तुमस्कार सुबह की ग्यारा बच चुके हैं मैं हुआ आपके साथ दिव्याथिपारी खबरों के शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ MLC जुनाफ से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर आपको दे दे आपसे थोड़ी देर में वीज़ेभी प्रतियाशी करेंगे नामंकन सयोगी दलो के उमिद्वार भी भरेंगे परचा सीम योगी भी मौजूद रहेंगे उमिद्वारों की गोश्रा मैशेत्प्रिय समिकरंड की तस्वीर भी नज़र आएगी भाज़ पाक का रहले पर सभी MLC प्रतियाश्यों का स्वागत यूटी सेम विजेश पाठा कोपी राजबर मौजूद और विजेपी से विजेबाहदुर पाठा करेंगे नामंकन डॉक्टर महेंदुर कुमार सिंग, अशोक कटारिया, मुहित बेनिवाल, धर्मेंदी सिंग, सम्ती रत सिंगल, संतोर सिंग, आरेलडी से योगेश जराएंगे, मुक्यमंत्री योगी आद अतनाद भी मौजूद रहेंगे, आपको बता देखिए आपसे थोड़ी देर पहले, कदेश रदेश बुपेनिचो अग्री की तरफ से प्रेस कॉंफरेंस भी की गई, जिसको उन्होंने जीत का दावा किया, तो सारे सम्मिकरणों क आज परचा दाखिल करेंगे, आज नॉमिनेशन फाइल करने की आखिली तारीक है, और इसी कड़ी में तस्वीरें आप देख रहे हैं, लखनों की तस्वीरें हैं, प्रदेश अधेक्ष तस्वीरों में नज़र आ रहे हैं, और उनके साथ मुक्यमंत्री योगी आद भी मौजूद है, तो भाजपा कारयले पर सभी MLC प्रतियाशियों का स्वागत हुआ है, और DPCM बिजेश पाठक वोपी राजबर भी मौजूद, इसके लाबा तस्वीरों में आप देख सकते हैं, पिलहाल नॉमिनेशन फाइल करने का सरसला शुरू हो चुका है, और इसी पर और सुधा बाचित के लिए हमारे सायोगी विशाल अगवशी इस वक्त जुड़ गए है, विशाल क्या बेट्स आपके पास? जो प्रत्याशी हैं, आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे, तो यह तस्वीरे हैं, बेहत खास तस्वीरे हैं, एमल्सी के चुनाओ को लेकर, दस प्रत्याशी जो है, वो बीजेपी, उनके सायोगी दल जो है, वो उतार रहे हैं, कुल तेरा सीटों पर चुड़ा होना ह जा रहा है, तो फिलाल आप तस्वीरे देखते हैं, विजेबादुर पाठक हैं, महिंदर सिंग इस अपना जो एफिडेविट हैं, वो जमा कर रहे हैं, जो जो चुनाओ का जो फॉर्म है, वो जमा कर रहे हैं, महिंदर सिंग अमल्सी भी थे, और यूपी सरकार में राज सकती मंत्री भी रहे हैं, जब कारकाल योगी सरकार का पहला था, तो ऐसे में उनको पार्टी ने मौका दिया है, और आप तस्वीरे देखते हैं, कि पहले केंडिएट के तौर पर उन्होंने अपना पर्चा जो है, वो दाखिल कर दिया है, इसके साथ अगर आप देखें के नाम है, उनमें अगर हम बात करें, तो जो संतू सिंग है, प्रदेश उपाद्यक्ष थे, उनको जो है MLC बनाया गया है, अभी तक प्रदेश उपाद्यक्ष भाजपाव के तौर पे थे, इसके साथ साथ अगर हम बात करें, तो जो तवाम धरमेंदर सिंग रहे हैं, जो ब प्रकार राजबहर की पार्टी सुभासपा को दी गई थी और एक जो है रालोत को दी गई थी तो तो फिलाल यह आप तस्मिर देद सकते हैं कि यहां पर इस वक्ते आपको तमाम जो यहां प्रत्याशी हैं वो दिखाई पड़ेंगे इसके साथ अगर हम बात करते हैं तो जहा आपना नामंकन दाखिल करने सबसे पहले महिंदर सिंह ने किया है और विजे बाहजुल पाथक ने आपना नामंकन जो है वो दाखिल किया इतना रिजेश पाथक इसके साथ सुभासपाजद्र्ट वह परकार राजभार सभी लोग आपको तस्वीरों में दिखाई पड़े दल है राजबालवालियान वह आपको तस्वीरों में दिखाई पड़ेंगे तो रालोत के सभी विदाय के यहां पहुंचे हुए हैं इसके साथ साथ आपको बता दें कि यह जो तस्वीरें हैं इसमें बिरहत खास है क्योंकि बीजेपी के साथ साथ जो उनके सहयोगी दल हैं एंडिये में सहयोगी दल हैं वो भी सब भी जो है अपना अपना नामांकन जो है वो दाखिल कर रहे हैं तो ऐसे में यह जो पुरस चुआवी समिकरन है उसके नुसार आशीश पटेल को दुबारा रिपीट किया गया है आशीश पटेल MLC थे और अपना दल S के अद्धेश जो अद्धेश पटेल हैं उनके पती हैं यूपी सरकार में मंत्री भी हैं आशीश पटेल प्राविदीक सिक्षा उनके पास है विवाग ऐसे में उनको जो है दुबारा से रिपीट किया गया है उनको सहयोगी दल के तोर पर अपना दल S को जो है एक सीट दिया गया था अब MLC की विखे साथ एक सीट जो है सुभासपा अद्धिक्ष उम्परका राजबर को दिया गया था तो सुभासपा ने विचहलाल को प्रतेशी बनाया है विच्छलाल प्रदियस अद्धिक्ष भी है सुभासपा के और उनके पर बरसल जताया है सुभासपा ने इसके चैनल जो है ये बहुत खास है अलाकर कोई बहुत ज़явार के नगर से इस मुजड़ाफ पहने अब क्या है तेन capt dhp आर डिया है जो पर दो हो घुटार डिया है उब धे जो चलना है आप क्या है तो सबसे पहले महिंद सिंग ने नामांकन किया इसके बाए वीजे बादूर पाठक ने नामांकन किया है और अब धीरे धीरे चुकि दसों केंडिडियेट जो है उनके नामांकन में मुस्तरपदेश के मुखमत्री योगी आइतनात मुझूद है तो ये तस्वीरे विधान सभा की हैं विधान सभा में इन पूरे चुनाओं को लेकर अगर हम बात करें तो ये अपने आप में एक बड़ा तंदेश भी है सहीवी दलो के लिए भी क्योंकि लोग सभा चुनाओं से पहले सहीवी दलो को तीन सीटे जो है वो मलसी की भी दी लगा दिया तो ये तमाम चीजे हैं आज फिलाल नमंकरन पत्र जो है वो दाखिल किया जा रहा है तिम्योग्या इतनात मौशूद है और भाशपा के साथ अपना दल-S के एक रालोत के एक और सुभाशपा के एक प्रत्याशी जो है वो आज जो है अपना नामंकरन पतर जो है वो दाखिल कर रहा है ये तस्वीरे हैं और एक बार फिर से तस्वीरे के साथ मैं रवता दूँ कि वरतमान में MLC विजे बादूर पाठक महेंदर सिंग और अशोक काटारिया ये तीनों लोग सेटिंग MLC है इनको जो है दुबारा से रिपीट किया गया है तीनों को मौका दिया गया इसके लावा मोहिद बेनिवाल शामली से आथे हैं इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो जहासी के जो पूर मापोर रहे है राम सिरस सिंगल उन उन उपर भरसा जटाया गया है जहासी मुंदेल खंड को भी साथ में कोशिश की गई है और राम सिरस सिंगल को MLC बनाया गया है इसके साथ पार्टी के प्रदेश मीडिया प्रभारी धर्मेन सिंग राय जो काशी से आते हैं वहां से उनको मौका दिया ग पर दोफर भी नामंकन फिलाल करने के लिए यह पहुंचे हुए यह तबाम समीकरण है और आज चुकी अगर बात कहें तो अंतिम आज दिन है ऐसे में पांच मही को यह सीटे हैं यह दिख्थ हो रही थी और इन सब चीजों के तिरा सीटों के लिए 21 मार्च को चुना होना है आज चुकी नामंकन का अंतिन दिन है तो ऐसे में आज समयादी पाटी भी अपना नामंकन दाखिल करेगी और नामंकन पत्रों की जाच 12 मार्च को होगी अगर कोई नामवाक्ती नहीं होती है कि BJP की यही स्ट्राटेजी होती है कि हर एक चहरा हर एक प्रत्याशी वो सो समझ कर उतारती है कि कहीं कोई नराज़गी की खबरे भी सामने ना आए जिनको टिकट लोकसबा चनाव में नहीं मिला अगर भाज़पा उताती तब शायद इस तरह की चुनाओ की नौबत आती है लेकिन अभी अगर हम बात करें तो कुल 13 सीटे हैं ऐसे में BJP ने अपनी तरफ से बिल्कुल कोशिश ये किए कि जो सही होगी दल है उन सब को बकायदा मौका दिया जाए और उनके लिए जो है बकायदा पुरी विवस्ता की गई है चायव हम बात करें तो ये कह सकते हैं कि सुभासपा को मौका दिया है एक सीट का एक सीट रालोद को दी गई है इसके साथ एक सीट जो है सीट तोर पर इस पूरे मामले में आशिश पटेल जो अपना दल एस के कारकारी अद्धश है और यूपी सरकार मंत्री है उनको जो है रिपीट किया गया है तो सायोगी दलों का भी प्रॉपर धानक खा गया और तो यही वदह है कि जो प्रसायोगी दल है उनको किसी तरह से कोई नराजगी ना हो और चुनाओ के वक्त में बीजेपी बिल्कुल भी इस रिक्स लेने के मूड में नहीं है और इसलिए इस लिए इस तरह की पुरी कवायद जो है वो की जा रही है फिलाल यह जो आज नामंकन हो रहा है इनके जो पद है वो पांच माई को खाली होने वाले थे और ऐसे में उससे पहले आज और अगर इसमें जो है निर्विडो देता है कुल तेरा प्रत्याशी ही अगर गोशित करते हैं तो इन नामों पर कोई भी आपती नहीं होगी तो उसके बाद इसको जो है इन लोग को तबाम लोग को निर्विरो चुलिया जगा अगर ऐसा नहीं होता है प्रत्याशी एक्ष्टा उतरता है चाहिए वो सपा की तरफ ते या बीजेपी की तरफ तब जो है इस पूरे की ये जो है पूरा जो है पर जारत करते हूं तो कई नाम चर्चा में जितमें सपा कराश्टी महासर्चीव किरनपाल कश्रेफ कर नाम है मैयरंपूरी चिला प्रमुक शाकर का नाम हरा है इसाथ बसपाइचोडत आज़े सपारा में शामिल हुए गुर्दू-जमाली का ना हम अभी सपाह की तरफ कई हैं लेकिन अभी अगर हम बात करें तो फिलाल कह सकते हैं कि यहां पर अगर आप देखें तो यह संहिकरन तो यह यह देखने को मिल रहे हैं कि यहह 所有 नमांकर चीजै कि और दकिल किया जा रहा है लगातार जो है धर्मेंद रायए अ सब्सक्राइब नारस से आते हैं दमिंद कुमार राय पूरा नाम है और काशी में रहते हैं और यह कहां जा सकता है कि एक जो फाइट होती थी या कह सकते हैं कि कॉकि कॉंगरेस का जो आखरी विधान परशास दस्राह है वो दीपक सिंग रहे हैं उनका जो कारकाल है वो खत्म हो गया था उसके बाद बसपा से भीवराओं मेटकर थे जिनका कारकाल तेरा मेट खत्म हो रहा है तो ऐसे में यह कह सकते हैं कि फिलाल यह जो पूरा समीकरन है इसके इसके साल बीजेपी विधान परशाद ने भी मजबूत रहेगी और यह राजब्सभा चुनाओं की तरह अगर हो चौदवा परत्याशी आता है तो इस वक्त विधान परशाद में 100 MLC है जिसमें 38 सदसों का चुनाओं जो है वो यूपी विधान सबा के अमलोग दरा किया जाता है कि मतलब साफ़े की अगर हम बात करें तो